हेलो गाइज वेलकूम बैग टो मैं चैनल आज में आपको बताने वालू कुर्ते से निकलने वाली फॉर्म को हम कैसे उस उस करें तो जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने छोटा सा बैग बनाया है मैंने ये उसमेक नल्गियों के लिए आप भी बना सकते हो मेकप लिए निल्गियों के लिए जो हमारा सानी से बाहर ले जा सकें तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं मैंने एक उर्टा ले आया है इस पुर्ते के न्दरे चोटी से फॉर्म निकलिया है मैं इस पुर्ते को साइड कर देंगे और हम यह निशान लगाएंगे लंबाई ले रहे हूं है 9 इंच इसकी 9 इंच लंबाई है तो मैं पूरी यह रखोंगे इसे कट कर लेंगे, मैंने इसे कट कर लिया आए, एक वाइ फिर देख लिजेए, मैंने कपड़ा लिया आए, मैंने इसकी लंबाई रखिए 10 इंच, चोड़ाई रखिए 12 इंच, अब हम इस फॉर्म को इस कपड़े के अंदर रखेंगे, मैंने इस कपड़े को कटने किया है, हम यहां सलाई मारेंगे, जैसे जैसे मैं बता रही हूं, हमें कपड़े और फॉर्म को अच्छी तरह रखना है ताकि वो नीचे दबे न, और हमें यहां सीधी से लाए ले जानी है, बिल्किल सीधी सीधी लगानी है, तो मैं यहां एक इंच पर निशान लगाऊंगी, तो इस पूरे कपड़े पर हमें निशान लगा लेने हैं, तो मैंने निशान लगा ली हैं, जहां जहां निशान लगाएं उस पर हम सिलाए लगाते गाएंगी, एक सीधी से लगानी है, आए निशान लगाएंगी, जहां राऊँ मिंच वाजए लगानी है, अ सीधी सीधी सी लगानी है, ंचो एकुम," यम पोरी कपड़ी पर शलाई लगा लेंगे। देखिए, यम ने चोड़े शलाई लगा लेंगे। चैन को में एक दम सीधर रखना है चैन के साइड इसाइड में हमें सिलाय लगाने चैन पर नहीं चड़ानी है बिल्कुल साइड में जैसे मैं लगा रहे हैं वैसे ही चैन को खोल कर हमें आगे कर लेना है ताकि वो दबेना तो यसे हम दूसरी तरफ सलाय लगा लेंगे देखो चैन को यसे रखना है जैसे मैं रख रही हूं चैन को खोल कर रखना है ताकि वो दबेना और साइड से शिलाय लगाते हो लाने हैं तो हम यहां भी सलाय लगा लेंगे तो हम यहां कौनों पर निशान लगा लेना है सलाय के लिए तो मैंने चारो कौनों पर निशान लगा लिया है तो हम इसे सलेंगे इदम सूदी सलाय लगा के लानी है और हम धागे को पक कर लेना है अब चारो कौनों को कट कर देंगे तो मैंने चारो कौने कट कर दी है तो हम अभी पट्टी ले रहे हैं इस पट्टी को हमें थोड़ा मोड कर रखना है जहां इस लाई लगी हुई है उस पर लगाते हुए लाना है कोनों पर पट्टी हम इस लिए लगा रहे हैं ताकि यह जो हमारी फॉर्म है वो दिखे ना बिल्कुल आराम से लगाते हुए लानी शिलाई तब हम इस कपड़े को फोल्ड करकर पीछे की तरफ मोड देंगे देखी जैसे मैं मोड रहे हुँ काव मिया शुदी सिला इंचत ज लानी तो अआरम मोड देखी जया सब्स्द्टी डऊwhat घानी तो मली सकते हैं चला में लगा देखी लेघ़श हू ? कर लेंगे तो मैंने ये चारो कोने सिल लिये हैं अब हम बैग को चैन कुल कर प्लेट लेंगे चारो कोनों को बाहर निकाल तो हम बैग को पलट लेंगे देखिए जैसे मैंने पलट आए हम चैन को ठीक कर लेंगे ताकि वो बाहर ना निकले देखिए हमारा बैग बन का रेड़ी हो गया है देखिए अंदर से कैसी फिनिसिंग आई है तो हम इसमें अपने यूज की वे सामार रख लेंगे तो मैंनल की रख रही हूं हम इसकी चैन लगा लेंगे देखिए छोटा सा बैग किता प्यारा लग रहा है तो हम इसकी चैन लगा देखिए कितना प्यारा लग रहा है चोटा सा बैग तो महारा बैग बन का कंप्लीट हो गया और आपको इस वीडियो पसंद आई तो लाइक करें शेयर करें